Hello dear children, how are you? I welcome you here on this online study platform. I hope you are doing great and this video finds you in the best of your health and spirits. बच्चों, जिनके साथ हम रहते हैं वह हमारी क्या कहलाती है? Family. We live with our family. हम किन के साथ रहते हैं? अपने परिवार के साथ। A family can be a small, या तो ये फैमिली कैसी हो सकती है? छोटी, जिसमें कम लोग होंगे, या बिग और जॉइंट फैमिली, बड़ी और संयुक्त परिवार हो सकता है ये, जिसमें ज़्यादा लोग होंगे। ठीक है, आइए अब मैं आपको दुनिया की सबसे सुंदर फैमिली, बेस्ट फैमिली से मिलाती हूँ। For this you have to close your eyes. इसके लिए आपको अपनी आंखें बंद करनी होगी। So close your eyes and starting from you, आपसे शुरू करते हुए bring image of each of your family member. अपने घर के प्रत्येक, हर एक सदस्य की जो इमेज है उसको अपने माइंड में लाना है। ठीक है, bring image of each of your family member into your mind, अपने ध्यान में लाइए। So how was it? Isn't it the best family in the whole world? Yes it is. है नहीं ये दुनिया की सबसे सुंदर फैमिली, सबसे अच्छी फैमिली, बेस्ट फैमिली? बिल्कुल है। तो अब तक आप जान ही गए होंगे कि आज का जो लेसन है वो है आवर फैमिली, हमारा परिवार। आइए मिलते हैं अब दूसरी फैमिली से। आप अपनी फैमिली से मिल गए, अब हम किसी और बच्चे की फैमिली से मिलेंगे। ये है रोहित। I am Rohit, मैं रोहित हूँ। Rita and I live with our parents. Rita और मैं किन के साथ रहते हैं? We live with our parents, अपने मम्मी पापा के साथ रहते हैं। रीता इज़ माई सिस्टर. कौन है रीता? रीता मेरी बहन है, सिस्टर है। We are a small family. हम कैसी फैमिली है? स्मॉल फैमिली, छोटी फैमिली है। मोहन एंड आशा। अब हम दूसरी फैमिली से मिलते हैं जो किनकी है? मोहन एंड आशा की। They live with their parents. ये अपने किन के साथ रहते हैं? पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, दादा दादी, अंकल आंट, अंकल ताऊ ताई। अंकल आंट कौन होंगे यहाँ पे? ताऊ ताई या चाचा चाची एंड कजिन्स। कजिन्स कौन होंगे? चाचा चाची ताऊ ताई के बच्चे कजिन्स कहलाते हैं। तो जो दादा दादी के साइड के अंकल आंट होंगे, कजिन्स होंगे, अंकल आंट होंगे, वो लोग क्या कहलाएंगे? पैटर्नल अंकल आंट। और जो आपके मम्मी के साइड के या ना, यानी नाना नानी के साइड के अंकल आंट्स होंगे, वो लोग क्या कहलाएंगे? मैटरनल अंकल या मैटरनल आंट। और उनके भी बच्चे और ये पैटर्नल अंकल आंट्स के बच्चे आपके कजिन्स कहलाएंगे, कजिन सिस्टर, कजिन ब्रदर।
तो मोहन और आशा की फैमिली में कौन कौन रहता है? They live with their parents, grandparents, uncle, aunt and cousins in the same house. एक ही घर में ये सब लोग रहते हैं। They live in a big और जॉइंट फैमिली। ये कैसी फैमिली में रहते हैं? बड़ी फैमिली में, और ये जुड़ा हुआ परिवार है, संयुक्त परिवार कहलाता है ऐसा परिवार जिसमें सब लोग रहते हैं। बच्चों, अब मैं आपको वर्ल्ड की लार्जेस्ट फैमिली से मिलाती हूँ जिसमें सबसे ज़्यादा मेंबर्स रहते हैं जिस फैमिली में। तो ये इंडिया से ही है और इंडिया के मिज़ोरम स्टेट से है। इसके फैमिली के जो हेड है उनका नाम है जायोना चाना। इनकी फैमिली में 181, 181 मेंबर्स हैं और 94, चौरानबे बच्चे हैं। तो सोचो ये लोग कितना मज़ा करते होंगे अपने फैमिली में। कैसी लगी आपको इनकी फैमिली? वी आर ग्रोइंग, हम बड़े हो रहे हैं। व्हेन आई वाज बॉर्न, जब मैं पैदा हुआ था, आई वाज अ बेबी, तब मैं क्या था, एक बेबी था, छोटा बच्चा था और तब मैं बेबी कहलाता था। बच्चा मैं अभी भी हूँ मगर तब मैं बेबी था और देखते मैं क्या हो जाता हूँ। My mother had to feed me, मेरी मम्मी को मुझे खाना खिलाना पड़ता था, फीड करना पड़ता था, एंड लुक आफ्टर मी, और मेरा ध्यान रखना पड़ता था। लुक एट मी नाउ, अब देखो मुझे। Look at me now. Now I am a child, अब मैं क्या हूँ, बेबी से बड़ा होकर चाइल्ड बन गया हूँ। I am seven years old, मैं कितना बड़ा हूँ, सात साल का। आई कैन ईट, मैं खा सकता हूँ। आई कैन बेथ, मैं नहा सकता हूँ। ऑल बाय माई सेल्फ, और ये सब काम मैं कैसे कर सकता हूँ, कर सकता हूँ अपने आप, अपने आप, all by myself. Now I go to school also, अब तो मैं स्कूल भी जाता हूँ। आई शैल ग्रो, मैं बड़ा होऊँगा, एंड बिकम एन एडल्ट, और मैं किसके जैसा हो जाऊँगा, एक बड़ा व्यक्ति हो जाऊँगा, लाइक माय फादर, अपने पापा की तरह। लेटर ऑन, और बाद में, आई शैल ग्रो ओल्ड, बूढ़ा हो जाऊँगा, बुजुर्ग हो जाऊँगा, लाइक माय ग्रैंडफादर, किसके जैसा, अपने दादाजी जैसा। My sister will also grow up, मेरी बहन भी, सिस्टर भी क्या होगी, बड़ी होगी, एंड बिकम एन एडल्ट, और बड़ी व्यक्ति बन जाएगी, बड़ी पर्सन हो जाएगी, लाइक माय मदर, किसके जैसी, अब हम, हमारी, मेरी मम्मी के जैसी। लेटर ऑन, फिर बाद में, शी विल ग्रो ओल्ड, वो भी बूढ़ी होगी, लाइक माय ग्रैंड मदर, और तब वो किसके जैसी दिखेगी, कैसे जैसी हो जाएगी, मेरी दादी के जैसी। तो मैं तो हो जाऊंगा ग्रैंडफादर के जैसा ओल्ड, और मेरी बहन किसके जैसी हो जाएगी, मेरी ग्रैंड मदर के जैसी। फैमिली लाइफ इज़ फन, परिवार की जो हमारी ज़िंदगी है उसमें मज़े भी बहुत हैं। Whether we live in a small family और बिग और जॉइंट फैमिली, चाहे हम किस में रहें, स्मॉल फैमिली में या बड़ी और संयुक्त परिवार में रहें, दोनों में ही मज़े हैं। As members of a family, एक परिवार के सदस्य होते हुए everyone helps with the house work हम किसमें हेल्प करते हैं? जो घर के काम होते हैं। तो आपने देखा होगा पापा, मम्मी, दादा, दादी सब लोग अपने अपने कुछ ना कुछ काम करते हैं। तो आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो देखते हैं। We children also help our parents by doing small jobs हम भी बच्चे क्या करते हैं, अपने माता पिता की मदद करते हैं, हेल्प करते हैं बाय डूइंग स्मॉल जॉब्स छोटे छोटे काम करके अपने पेरेंट्स की हेल्प करते हैं। We help our mother in the kitchen अपनी मम्मी को हम कहाँ हेल्प करते हैं? किचन में, रसोई में। आप भी कुछ ना कुछ हेल्प करते होगे ना किचन में? सेफ रहना है, हेल्प तो बहुत करनी है पर सेफ रहना है, ठीक है। वी वाटर द प्लांट्स हम पा, किसको पानी देते हैं? पौधों को पानी देते हैं। And help to keep the house clean और क्या करते हैं? अपने घर को साफ सुथरा क्लीन रखने में हेल्प करते हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं? We keep our books and clothes in order हम अपने जो बुक्स हैं उनको कैसे रखते हैं? We keep our books and clothes और कपड़े कैसे रखते हैं? इन ऑर्डर सलीके से, तरीके से रखते हैं। We help our grandparents and हम अपने जो दादा दादी हैं उनकी भी मदद करते हैं and enjoy going for walks with them और क्या एंजॉय करते हैं? उनके साथ वॉक सैर पे जाने में उनके साथ हम मस्ती करते हैं, मज़े करते हैं। ये तो हम काम करते हैं छोटे छोटे जो हमें करने चाहिए फैमिली मेम्बर के। फिर हमें ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी चाहिए we must always show respect towards our elders हमारे परिवार के जो बड़े सदस्य होते हैं, हमसे बड़े सभी क्या कहलाते हैं? आवर एल्डर्स तो इन सब की हमें क्या करनी है? हमेशा रेस्पेक्ट करनी है, ठीक है? और वो जो कहते हैं उनके काम करने हैं, हेल्प करने हैं, मना नहीं करना है। बच्चों, चैप्टर आवर फैमिली, हमारा परिवार पार्ट हमने तीन पार्ट्स में, तीन भागों में, थ्री पार्ट्स में समझा। पहला पार्ट, फर्स्ट पार्ट जो है उसमें हमने देखा स्मॉल फैमिली और बिग फैमिली होती है, उन दोनों में क्या अंतर होता है वह हमने देखा। सेकंड पार्ट में हमने देखा कि पहले तो हम बेबी होते हैं, टाइम के साथ हम भी अपने, अगर हम गर्ल हैं तो अपनी ग्रैंड मदर जैसे दिखने लगेंगे ओल्ड होकर, और अगर हम बॉय हैं तो अपने ग्रैंडफादर की तरह ओल्ड हो जाएँगे। फिर हमने देखा थर्ड पार्ट में कि फैमिली लाइफ फ़न तो होती है, मगर उसके लिए फैमिली के हर मेंबर को कुछ ना कुछ मदद करनी चाहिए। किन कामों में? छोटे छोटे कामों में हेल्प करनी चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट था क्या था इसका? We must always show respect to our elders. हमें अपने से बड़ों का हमेशा सम्मान करना चाहिए और उनका कहना मानना चाहिए। I hope you like the chapter और आपने इसमें से काफ़ी चीज़ें सीखी होंगी और आप भी एज अ फैमिली मेम्बर उसको अपने घर में अप्लाई करेंगे ताकि आपकी फैमिली भी कैसी रहे, हैप्पी। Good bye.